बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा, आज हम फिर से एक सेकंड पार्ट्स ऑफ पढ़ेंगे longitudinal magnetization की, और ये जो पार्ट है ये सारा डायग्रामेटिकली है। यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम है, जो प्रॉब्लम हमको सॉल्व करना है। सबसे पहले टॉपिक जो हमने पढ़ाया था वो है जो इंट्रोडक्शन थे four step involvement in the MR imaging. And then हमने पढ़ा था how proton image, how proton help in MR imaging. इसके बाद हमने longitudinal magnetization पढ़ा था। longitudinal magnetization में हम कुछ पॉइंट पढ़े थे। इसके बाद ये जो लेक्चर है ये भी longitudinal magnetization के बेस पे है, ठीक है। जो सबसे पहले जो डायग्राम है, डायग्राम नंबर वन है, ये डायग्राम हमने वहाँ पे भी एक्सप्लेन किया था। यानी जब हम patient M R M R I machine में हम लेटाएँगे तो सबसे पहले उसकी जो प्रोटॉन होते हैं, उस हाइड्रोजन एटम के अंदर जो प्रोटॉन होते हैं इंसान के बॉडी में, वो रैंडमली <clears throat> उसकी जो मोशन होता है, उसकी जो रोटेशन होता है वो रैंडमली होता है, ठीक है। इसके बाद हम उस पर आर एफ यानी मैग्नेट प्राइमरी मैग्नेटिक फील्ड भेजेंगे, ये अप्लाई करेंगे, तो उस रैंडमली मूविंग इलेक्ट्रॉन की जो स्पिनिंग है उसको डायरेक्शन देता है। सबसे पहले जब डायरेक्शन देता है तो उसके बाद क्या होता है, तो उसको फिर <clears throat> प्रिसीजन मोशन देता है, ठीक है। प्रिसीजन मोशन हमने पढ़ा था। ये डायग्राम है, ये प्रोटॉन है जब हमने X X Y X X Y Z quadrant में हमने अब उस पर अप्लाई करता है, ठीक है। जब हम आर एफ पल उस पर आर एफ पल्स सेंड करते हैं तो इसके बाद जो इलेक्ट्रॉन, जो प्रोटॉन होते हैं वो कुछ एंटी क्लॉकवाइज में और कुछ क्लॉकवाइज में चले जाते हैं। लेकिन हमारे बुक में ये एक्सप्लेन नहीं किया है कि कुछ एंटी क्लॉकवाइज और क्लॉकवाइज किस वजह से चले जाते हैं, ठीक है। पहले रैंडमली मोशन करता है, जब आर एफ पल उस पर अप्लाई कर ले, इसके बाद वो आर एफ पल्स क्या करता है, यानी मैग्नेटिक जो प्राइमरी मैग्नेटिक फील्ड है वो क्या करता है, वो यही इलेक्ट्रॉन सबसे पहले उसको अलाइनमेंट देता है, उस स्पिनिंग मोशन को अलाइनमेंट देता है। इसके बाद फिर जो स्पिनिंग मोशन है उसको कन्वर्ट करता है एक्साइटेशन, उसको एनर्जी ऑब्जर्व करता है, तो चले जाते हैं इनटू प्रिसीजन मोशंस को, ठीक है। अच्छा, ये प्रिसीजन मोशन में जब चले जाते हैं तो इसके बाद clockwise and anti clockwise में चले जाते हैं। लेकिन और इसके बाद जो क्लॉकवाइज एंड यानी जेड एक्सेस के साथ चले जाते हैं, जेड एक्सेस के साथ जो पॉजिटिव एक्सेस है जेड एक्सिस पॉजिटिव एक्सिस और जेड एक्सिस नेगेटिव एक्सिस है, ठीक है, ये चले जाते हैं। इसके बाद ये होता है कि अलॉन्ग दी नेगेटिव साइड जो जेड एक्सिस है उसकी तरफ कम प्रोटॉन चले जाते हैं और अलॉन्ग दी पॉजिटिव साइड जब चले जाते हैं तो वो ज़्यादा प्रोटॉन होते हैं। इसका वजह यह है कि अलॉन्ग दी जेड एक्सिस जो है वो वहाँ पे प्रोटॉन जो है उसकी तादाद, उसकी नंबरिंग, उसकी डायरेक्शन की जो नंबरिंग है वो कम होते हैं और अलॉन्ग दी पॉजिटिव साइड जो है वो ज़्यादा होते हैं। इसका मतलब ये इसलिए चले जाते हैं ऊपर ज़्यादा यानी पॉजिटिव एक्सिस के साथ ज़्यादा और जो नेगेटिव साइड है जेड एक्सिस उसके साथ कम। इसका, इसकी वजह ये है कि जो प्रोटॉन इसकी डायरेक्शन अपवर्ड होता है उसकी एनर्जी कम होती है, ठीक है, और जो प्रोटॉन हो उसकी डायरेक्शन अगर नेगेटिव साइड यानी डाउन हो, डाउन इसकी डायरेक्शन होती है तो उसमें एनर्जी ज़्यादा होती है। ये हाई एनर्जी प्रोटॉन है और ये जो है हाई एनर्जी और ये लो एनर्जी प्रोटॉन है। ऊपर जो अलॉन्ग दी जेड एक्सिस है वो लो एनर्जी प्रोटॉन है, ठीक है, ये लो एनर्जी प्रोटॉन है, ठीक है। और जिसकी डायरेक्शन टुवर्ड दी नेगेटिव यानी डाउन है उसकी एनर्जी ज़्यादा होता है, ठीक है, हाई एनर्जी प्रोटॉन, ये हाई एनर्जी प्रोटॉन है। इसके बाद एक और जो पॉइंट है उसमें ये देख लें, ठीक है, जब हम इसको आर एफ पल्स देते हैं, ठीक है, ये हमने आर एफ पल्स इसी प्रोटॉन को दिया, ये एक प्रोटॉन है, इसमें हमने इसको आर एफ पल्स दिया। फॉर एग्जांपल सपोज कर ले कि इसी ये जो आर एफ पल्स है ये असल में एनर्जी है, ये इसमें सौ जूल एनर्जी है, जूल यूनिट ऑफ एनर्जी, ठीक है, यूनिट ऑफ एनर्जी है सौ जूल। और इसके बाद जब ये ये फॉर एग्जांपल यहाँ पे ये डायग्राम यहाँ पे बना दे तो ठीक हो जाएगा। फॉर एग्जांपल हमने ये एक आर एफ पल्स है, ये सौ जूल एनर्जी पे मुश्तमिल है, ये कंसिस्ट ऑफ सौ जूल एनर्जी हो। यहाँ पे जो प्रोटॉन होते हैं फॉर एग्जांपल यहाँ पे सेवन प्रोटॉन है, ठीक है, सेवन प्रोटॉन है। जब ये एनर्जी लेता है, इससे एनर्जी कंज्यूम करता है, इसी आर एफ पल्स से एनर्जी लेता है, तो ये एक्साइटेशन में चले जाते हैं, कुछ पॉजिटिव साइड और कुछ नेगेटिव साइड। और जो नेगेटिव साइड है फॉर एग्जांपल ये जेड एक्सिस जो है पॉजिटिव है और ये जेड एक्सिस जो है नेगेटिव है। हमने ये आर एफ पल्स की जो एनर्जी है वो इक्वली डिवाइड होता है, यानी 50 परसेंट अबाव और 50 परसेंट बिलो।
50% बिलो, ठीक है। <clears throat> यहाँ पे सेवन प्रोटॉन है। हमने यही हमने ये कहा कि जो अप डाउन जो प्रोटॉन की डायरेक्शन है वो एनर्जी, उसकी एनर्जी ज़्यादा कम है और जो आप जो अप डायरेक्शन जो है यानी अबाव, इसकी एनर्जी कम है और जो डाउन डायरेक्शन है जिस प्रोटॉन की उसकी एनर्जी ज़्यादा है, ठीक है। फिर ये प्रोटॉन तो एनर्जी कम लेता है, अब जो अप है ये प्रोटॉन भी ऊपर चले जाएंगे उसकी डायरेक्शन, और ये प्रोटॉन भी ऊपर और ये प्रोटॉन भी ऊपर, ठीक है, और ये फोर प्रोटॉन भी ऊपर और ये नीचे, ये डाउन और ये भी डाउन इसकी डायरेक्शन हो, ठीक है। इसकी तादाद जो है कम है, हालांकि इसकी जो एनर्जी है आरएफ पल्स ने जो एनर्जी दिया वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो गया, लेकिन यहाँ एनर्जी कम लेता है और ये एनर्जी ज़्यादा लेता है, ठीक है। तो इसलिए इसकी नंबरिंग की जो हाउ मेनी नंबर जो है यानी उसकी जो डायरेक्शन है उस इसमें एनर्जी तो ज़्यादा है लेकिन इसकी तादाद कम है, और इसमें एनर्जी हर एक प्रोटॉन में एनर्जी कम है लेकिन इसकी तादाद ज़्यादा है, ठीक है, इसकी वजह ये है। अच्छा, इसके बाद वही पुरानी कहानी है कि जब अपर अपर और डाउन जो है डायरेक्शन है जिस प्रोटॉन की वो आपस में कैंसिल हो जाते हैं, यानी नीचे की डायरेक्शन जो है और नीचे जो डाउन डायरेक्शन है जिस प्रोटॉन की और अप जो है इसकी डायरेक्शन जो है ये आपस में कैंसिल हो जाते हैं, ये इसके साथ कैंसिल होते हैं और ये इसके साथ कैंसिल होते हैं, ठीक है। तो अप डाउन तो कुछ जो इलेक्ट्रॉन है वो रह गया। तो इसके बाद ये अप डाउन अबाउट जो डायरेक्शन है ये ये भी एनर्जी पे मुश्तमिल है। ये प्रोटॉन ये फिर क्या होता है, ये टुगेदर होता है, ये एनर्जी जब ये टुगेदर होता है तो ये नेट मैग्नेटिक वेक्टर बनाता है, असल में ये एनर्जी है, ठीक है। ये बात more proton presses along positive side of the Z axis, यानी मोर प्रोटॉन जो है यानी ज़्यादा प्रोटॉन अप डाउन की जो डायरेक्शन वहाँ पे अलाइनमेंट होता है। After cancelling each other remaining along positive side, जब आपस में कैंसिल होते हैं इसकी जो इफेक्ट आपस में कैंसिल होते हैं ना, तो इसके बाद जो रह जाता है above the along the positive Z axis वो फिर क्या होता है, force added up together form longitudinal magnetization. जब ये ये जो प्रोटॉन है इसकी जो फोर्स है वो आपस में एडेड होते हैं तो ये असल में longitudinal magnetization बन गया, असल में ये एक्साइटेशन है, ठीक है। <clears throat> इसकी जो डायग्राम नंबर टू देखें इसकी क्या, ये एक प्रोटॉन एक इंसान के बॉडी की प्रोटॉन है यानी हाइड्रोजन एटम्स प्रोटॉन है।
और ये प्रोटॉन जो है ये without of external magnetic field है। फर्स्ट ऑफ ऑल जो फर्स्ट नंबर स्टेप हमने पढ़ाया था, four step are involved in M R imaging, वहाँ पे जो फर्स्ट नंबर, जो फर्स्ट नंबर स्टेप्स है वहाँ पे क्या लिखा है कि the patient place on a magnetic field, the patient place on a magnetic field. उससे पहले, उस फर्स्ट स्टेप से पहले भी ये डायग्राम है, ठीक है। ये फॉर एग्जांपल ये बाहर है without of external magnetic field, तो इसकी जो डायरेक्शन है इस प्रोटॉन की, तो ये रैंडमली है, ठीक है। ये डायरेक्शन देख लें, ये रैंडमली है, ठीक है। और जब ये रैंडमली है, स्पिनिंग तो करता है, ठीक है, स्पिनिंग तो है अराउंड इटसेल्फ, तो लेकिन इसकी डायरेक्शन नहीं है, ठीक है। ये डायग्राम रहेगा ओन सेल्फ ऑफ रोटेशंस, ये जो स्पिनिंग है इसकी डायग्राम ये है। इसके बाद ये पेशेंट, ये पेशेंट है, पेशेंट के प्रोटॉन है, हमने ये मैग्नेटिक फील्ड में बैठाया, लेटाया, ठीक है। मैग्नेटिक फील्ड में जब लेटा दिया तो ये नॉर्थ साउथ पोल है, ठीक है, नॉर्थ साउथ पोल, और हमने इसी प्रोटॉन पे मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई किया, यानी आर एफ पल्स अप्लाई किया। जब मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई किया तो मैग्नेटिक फील्ड ने टू फंक्शन है। अब सबसे पहले इसी प्रोटॉन को एक डायरेक्शन दी, ये स्पिनिंग मोशन को डायरेक्शन दिया, ठीक है। सबसे पहले इस डायरेक्शन के बाद फिर इसने प्रिसीजन मोशन को तब्दील किया, ठीक है। ये जो प्रोटॉन है फिर कन्वर्ट हो गया इनटू प्रिसीजन मोशंस। <clears throat> अच्छा, ये देख ले, ये जो है स्पिनिंग मोशन है अराउंड इट सेल्फ, ये स्पिनिंग मोशन है प्रोटॉन की, और ये जो अबाव है, अबाव ये प्रिसीजन मोशन है, और प्रिसीजन मोशन जो है ये ऑर्बिटल में होगा, ठीक है, ये ऑर्बिटल में होगा जो प्रिसीजन मोशन है अराउंड ऑर्बिटल यानी अराउंड एक्सिस हो, और ये प्रिसीजन, और इसके बाद जो स्पिनिंग है ये अराउंड इटसेल्फ है, ठीक है। हमने जब इस पे एक्सटर्नल, ये एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड हमने अप्लाई किया तो इसकी जो प्रिसीजन मोशन है वो हो गया। तो इसके बाद ये प्रिसीजन मोशन की जो शेप है वो कोन शेप्ड है, यानी इसने कोन शेप बना दिया इसी प्रोटॉन की जो मोशन है। <clears throat> अच्छा, इसके बाद ये डायग्राम नंबर थ्री है। डायग्राम नंबर थ्री ये फॉर एग्जांपल ये एक पीस ऑफ हार्ट, ये एक पीस ऑफ लीवर है। हम लीवर की एम आर एम आर स्कैनिंग करता है या ब्रेन की स्कैनिंग करता है या फॉर एग्जांपल हार्ट की स्कैनिंग करता है, ठीक है। तो ये फॉर एग्जांपल एक पीस ऑफ टिश्यू है। जब पीस ऑफ टिश्यू है तो इसमें ये हाइड्रोजन एटम्स है और हाइड्रोजन एटम के अंदर प्रोटॉन होते हैं। ये फॉर एग्जांपल प्रोटॉन है। <clears throat> जब प्रोटॉन है तो इस प्रोटॉन की जो स्पिनिंग मोशन है, देखिए स्पिनिंग मोशन कुछ नीचे, कुछ अप की लेफ्ट, कुछ है राइट। तो मतलब ये है कि हमने इस पे मैग्नेटिक फील्ड ऑफ किया, यानी अभी तक मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई नहीं किया इसी टिश्यू पे। जब मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई नहीं किया तो इसी टिश्यू में जो स्पिनिंग मोशन है प्रोटॉन की, तो ये रैंडमली है, ठीक है। इसके बाद जो हमने इस पे आर एफ पल्स जो है मैग्नेटिक फील्ड जो है अप्लाई किया, जब अप्लाई किया तो इसके बाद क्या हो गया, ये रैंडमली है स्पिनिंग मोशन, यहाँ पे स्पिनिंग मोशन को डायरेक्शन दी, ठीक है, ये हर देखो डायरेक्शन दिया, डायरेक्शन भी दिया और इसके बाद कुछ क्लॉकवाइज और कुछ एंटी क्लॉकवाइज में चले गए, ठीक है। ये देखो ये यहाँ यहाँ पे ये अप डाउन अप, ये अप है, ये अप है, फॉर एग्जांपल ये डाउन है, ये डाउन है, यानी आप अलोंग the Z axis जो है ये ज़्यादा है और along the along the Z axis जो नेगेटिव साइड है वो कम है और अलोंग दी पॉजिटिव साइड जो है अलोंग जेड एक्सिस वो ज़्यादा है। अप जो है वो थ्री है और डाउन जो है वो वन है, ठीक है। इसके बाद ये जगह भी इसी तरह हो गया, अप जो है टू है वन, इसके बाद ये भी अप जो है टू है और ये है वन। इसके बाद ये भी है जो अप है, देखो ये फाइव है और जो डाउन है वो है थ्री, <clears throat> यानी इसके बाद फिर ये फुल नेट मैग्नेटिक वेक्टर इसने बनाया। यहाँ पे स्पिनिंग मोशन को भी डायरेक्शन दी और इसके बाद प्रिसीजन मोशन जो है, प्रिसीजन रोटेशन जो है वो भी बना दिया। ये फुल मैग्नेटाइज्ड यानी longitudinal magnetization को प्रिपेयर किया। ये असल में longitudinal magnetization है। लेकिन एक यहाँ पे एक और प्रॉब्लम है, ये जो प्रोटॉन है इसकी डायरेक्शन तो सीधा बिल्कुल स्ट्रेट अप होना चाहिए इसी तरह, लेकिन ये थोड़ा ओब्लिक हो गया है, ठीक है, थोड़ा सा ओब्लिक, ये थोड़ा सा ओब्लिक है। जब longitudinal magnetization पैदा होता है, क्रिएट होता है, तो इसके बाद जो प्रोटॉन की जो डायरेक्शन है वो तो अप है, वो तो ठीक है, लेकिन वो अप बिल्कुल स्ट्रेट नहीं है, वो ओब्लिक है। ये ओब्लिक क्यों है, स्ट्रेट क्यों नहीं है? इसकी वजह है कि इस पे ग्रेविटी इफेक्ट है। जब ग्रेविटी इफेक्ट है तो ये ओब्लिक करता है, ग्रेविटेशनल फील्ड की इफेक्ट है तो ये ग्रेविटेशनल फील्ड की वजह से थोड़ा सा ओब्लिक हो गया है। ग्रेविटेशनल क्या है, ग्रेविटेशनल असल में फोर्स है जो नीचे की तरफ खींच रहा है एक बॉडी को। हालांकि प्रोटॉन की बहुत कम ही जो वेट है, मास है, वो बहुत कम है, लेकिन फिर भी इस पे जो ग्रेविटी है उसका इफेक्ट होता है, ठीक है। ये देखें, ये जो प्रोटॉन है इसी टिश्यू में, तो ये बिल्कुल स्ट्रेट नहीं है, सारे जो है वो ओब्लिक है। <clears throat> अच्छा, इसके बाद इसकी जो प्रिसीजन फ्रीक्वेंसी है, वो प्रिसीजन फ्रीक्वेंसी अब इसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम है। कुछ बुक में मुख्तलिफ बुक में मुख्तलिफ डिफिनीशन किया और नेट में जो गूगल है वहाँ पे भी मुख्तलिफ डिफिनीशन है। इसकी टू डिफिनीशन हो सकता है। इसकी जो ये है फॉर एग्जांपल स्पिनिंग मोशन है और ये है प्रिसीजन मोशन है। तो कुछ बुक में यह कहते हैं जो प्रिसीजन मोशन है अराउंड एक्सिस, जितना एक सेकंड में कितनी चक्कर लगाता है, कितने बार घूम रहा है ये जो प्रोटॉन, ये जो प्रोटॉन है अराउंड एक्सिस, इसकी कहते हैं, इसको कहते हैं प्रिसीजन फ्रीक्वेंसी। और कुछ बुक में इसी तरह दिया है कि नहीं, इसकी कम्बिनेशन को जो स्पिनिंग मोशन जो है इस जितने एक सेकंड में कितनी चक्कर लगा रहे हैं और प्रिसीजन मोशन जो है एक सेकंड में कितने चक्कर लगा रहे हैं, तो इस दोनों को प्रिसीजन फ्रीक्वेंसी कहते हैं। अच्छा, इसकी जो फिर एविडेंस दिया है कुछ बुक में, एक एविडेंस हो। अच्छा, इसकी जो एविडेंस दिया है बुक में कि टू टाइप ऑफ मोशन को आप फ्रीक्वेंसी बोल सकते हैं, और कुछ बुक्स ने यही कहा कि नहीं, ये एक वन टाइप्स ऑफ मोशन जो है उसको जो है प्रिसीजन फ्रीक्वेंसी कहते हैं। अकॉर्डिंग टू ये जो डिफिनीशन, ये जो इक्वेशन है लार्मर इक्वेशन है, ये लार्मर इक्वेशन असल में टी वन वेटेड इमेज और टी टू वेटेड इमेज में वहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। यहाँ पे जो how proton help in I M R imaging इस टॉपिक में, हालांकि ये जो इक्वेशन है लार्मर इक्वेशन, वो लार्मर इक्वेशन यहाँ पे दिया है, लेकिन ये वेटेड इमेज जो है और टी वन वेटेड इमेज है और टी टू वेटेड इमेज है आपको, और जो रिलैक्सेशन है T one relaxation and T two relaxation हो, वहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। ठीक है, <clears throat> ये जो एविडेंस है, जब हम ये प्रोटॉन है ये रैंडमली मोशन है, और जब रैंडमली मोशन है तो हमने इस पे आर एफ पल्स अप्लाई किया, यानी मैग्नेटिक फील्ड में लेटाया। जब मैग्नेटिक फील्ड ये तो मोशन जो है स्पिन, लेकिन इस रैंडमली है। सबसे पहले ये जो आर एफ पल्स ने इसने किया किया इसको डायरेक्शन दी, जब डायरेक्शन दिया तो इसी डायरेक्शन की वजह से फिर प्रिसीजन में चले गए। तो यही एविडेंस है। कुछ बुक में ये कहते हैं कि नहीं, आर एफ पल्स में उसने टू काम किया, इस दो काम की वजह से इसको फिर कहते हैं कि ये प्रिसीजन फ्रीक्वेंसी है। और कुछ बुक में यही दी है कि नहीं, जब ये प्रिसीजन स्पिनिंग जो मोशंस है इसके बाद फिर चले जाते हैं इनटू दी प्रिसीजन मोशंस, फिर ये स्पिनिंग मोशन ख़त्म हो जाता है, सिर्फ प्रिसीजन मोशन करता है अब। लेकिन ये जो एविडेंस है, ये जो थ्योरी है, ये कमज़ोर है, इतना स्ट्रांग नहीं है। हालांकि ये स्पिनिंग फिर भी करता है और प्रिसीजन भी करता है, अलांग इटसेल्फ भी करता है, अलांग इट्स ओन एक्सिस भी करता है। ये जो थ्योरी है ये कुछ जो बुक है वहाँ पे दिए ये टू टाइप्स ऑफ मोशन। अच्छा, फिर से ये जो मैंने अभी ये एविडेंस बताया फिर से सुन लें। हमने यहाँ पे आर एफ पल्स अप्लाई की। जब आर एफ पल्स अप्लाई की तो इसको डायरेक्शन दिया। सबसे पहले इस डायरेक्शन की वजह से फिर किया क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज में चले जाए। इस जब ये इस प्रोटॉन को हम डायरेक्शन देते हैं with the help of R F pulse, तो ये डायरेक्शन की वजह से फिर क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज यानी along the Z axis and along the along the positive Z axis along the negative Z axis में चले जाते हैं। Along the positive and along the Z uh, negative Z axis, along the positive and along the negative Z axis के साथ जो चले जाते हैं, इसकी वजह से फिर प्रिसीजन मोशन तो क्रिएट होता है। ठीक है, तो इसकी यही एविडेंस है। अब आपको टू डिफिनीशन इसका भी कर सकते हैं, <clears throat> यानी एक सेकंड में प्रिसीजन मोशन जितनी बार होता है तो इसको प्रिसीजन फ्रीक्वेंसी कहते हैं। आप ऐसे भी कह सकते हैं कि स्पिनिंग मोशंस और प्रिसीजन मोशंस, ये टू टाइप्स ऑफ मोशन, ये एक ही सेकंड में कितनी बार घूम रहा है तो इसको फिर प्रिसीजन फ्रीक्वेंसी कहते हैं। <clears throat> ठीक है, ये जो इक्वेशन है ये इसको डिनोट करता है प्रिसीजन फ्रीक्वेंसी। ये प्रिसीजन फ्रीक्वेंसी की जो <clears throat> सिंबल है। इसके बाद है ये मैग्नेटिक फील्ड को बता रहा है कि मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रांग है वीक है, क्योंकि प्रिसीजन फ्रीक्वेंसी की जो रिलेशनशिप है वो डायरेक्टली है into the into the magnetic field. और ये जो है गायरोमैग्नेटिक रेशो है। गायरोमैग्नेटिक रेशो का मतलब ये है कि ये स्पेसिफिक है फॉर हर एक फॉर हर एक प्रोटॉन के न्यूक्लियस के लिए, <clears throat> यानी सोडियम के लिए जो गायरोमैग्नेटिक रेशो है वो अलग है और जो मैग्नीशियम है या हाइड्रोजन है उसके लिए अलग अलग है। ठीक है, ये जो इक्वेशन है हम इस पे एक लेक्चर देंगे, आ, सिर्फ एक स्पेसिफिक लेक्चर देंगे इस इक्वेशन के बुनियाद पे। ये equation T one weighted image और टी टू वेटेड इमेज में ज़्यादा काम करता है रिलैक्सेशन, और इसके बाद जो <clears throat> टी वन रिलैक्सेशन है और टी टू रिलैक्सेशन है वहाँ पे ज़्यादा काम देते हैं। ठीक है, अब ये longitudinal magnetization है और जो है ट्रांसवर्स magnetization है। जब आप इस आपको यहाँ पे आपको अच्छी तरह ये magnetization समझेंगे तो आपको फिर रिलैक्सेशन में आसानी होगी। ठीक है, फिर T one weighted and T two weighted जितने सीक्वेंस है उसमें फिर आसानी होगी। ये सारा जो सीक्वेंस है या ग्रेडियंट इको है, स्पाइन इको है, ठीक है, या फ्लर है, स्टार है, ये सारा इसी बेस पे है। जब आप इसको इसी अच्छी तरह समझेंगे तो फिर आपको आगे में आसानी होगी। ठीक है।